Hello everyone, welcome back to my channel Cooking Tales By Sisters और आप सभी का मेरी किचन में स्वागत है। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप सब जानते हैं कि अब बहुत सारे फेस्टिवल आने वाले हैं, करवा चौथ, अघोई आठे, दीपावली, भाई दूज, गोवर्धन। तो मैं आज आपके साथ दो तरह की दही बड़े की रेसिपी स्टार्ट शेयर करने वाली हूँ और उस रेसिपी को आप कभी भी बना के अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ एंजॉय कर सकते हैं किसी भी फेस्टिवल पे। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लिया हमने ये मूंग की दाल और ली है ये उड़द की दाल। ये दोनों दालें मैंने ओवरनाइट सोक कर दी थी, ठीक है। आप देख सकते हैं खूब अच्छी तरह ये फूल चुकी है। उसके बाद लिया है मैंने दो हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा और थोड़ा सा नमक। फिर हम इन सारी चीजों को लेंगे, दोनों तरह की दालों को, मिर्च, अदरक और नमक जितना हम टेस्ट के लिए डालेंगे, एक मिक्सर जार में डालेंगे और इसको अच्छा सा स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। अगर आपके पास धुली हुई दालें नहीं है तो आप उनको ओवरनाइट सोक करें और सात से आठ बार अच्छी तरह रगड़ रगड़ के धोएं, उनके सारे छिलके निकल जाते हैं। ये देखिए मेरा अच्छा सा पेस्ट बन चुका है। इसे ज्यादा पतला ना करें, दाल में ज्यादा पानी डाल के ना पीसें, बिना पानी डाले पीसें, बहुत हल्का, यानी कि दो से तीन चम्मच पानी ही डालें। फिर इसे एक बड़े भगोने या परात जिसमें आप आटा वगैरह मलते हैं उसमें कर लें और उसमें एक डायरेक्शन में ही आपको हाथ चलाते हुए कम से कम दस से पांच मिनट के लिए आपको ये फेंटना है, जिसे फेंटना कहते हैं ना, एक ही साइड में आपको जिससे कि ये देखिए आप देख सकते हैं दाल कितनी फ्लफी हो गई है। फ्लफी होने के बाद हम इसे एक दूसरे बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे, उसमें से निकाल के इधर हमने एक कढ़ाई रख ली है। पांच मिनट के लिए आप इसे रेस्ट दे दें और फिर इसमें ना तो हमने कोई इनो डाली है ना बेकिंग सोडा, सिर्फ इसे हमने ढंग से फेंट लिया है। उसके बाद इसका तरीका ये होता है कि आप पानी में डाल के देख सकते हैं, ये अच्छे से अगर ऊपर आती है तो वो यानी कि दाल हो चुकी है। ये देखिए हमारा एक बैच निकल चुका है। ऐसे ही हम छोटे छोटे दही बड़े, ज्यादा बड़े मत बनाइएगा वरना वो पानी में फूल के और ज्यादा बड़े हो जाते हैं। और ये देखिए बिल्कुल मैंने प्लेन पानी लिया है, इसमें मैंने अपने ये सारे दही बड़े डाल दिए हैं। फिर हमने ये आटा मल लिया है, पूड़ियों का जैसे सख्त आटा है होता है वो। फिर हम इसकी छोटी छोटी सी पूड़ियां बेल लेंगे, जैसे आप जानते होंगे पापड़ी वगैरह जिसे कहते हैं, आपने पड़ाके वाली उस पर देखे होंगे, ऐसी छोटी छोटी हम पूड़ियां सारी बेल लेंगे। और इनको बेलने के बाद इनमें हम क्या करेंगे कि जो कांटा होता है ना, जिसे आप फ्रॉक भी कहते हैं, उसे हम छोटे छोटे इसमें छेद कर देंगे। अगर आपके पास ना हो कांटा तो आप चाकू से भी कर सकते हैं, जिससे कि ये फूले ना। फिर हम अपना तेल गर्म करेंगे और उसमें इन्हें अच्छे से सेक लेंगे सारी पूड़ियों को। और ये बिल्कुल पापड़ी की तरह सेकनी है। देखिए हमारी बहुत ज्यादा क्रंची हो चुकी है, अब हमने ये उतार ली है। तो चलिए ये देखिए मैं आपको दही बड़े दिखा देती हूँ। इन्हें सिर्फ आधा घंटा हुआ है और ये कितने सॉफ्ट और स्पॉन्जी हो चुके हैं। चलिए मैं बता देती हूँ। ये ली है मैंने सौंठ, ये ली है मैंने हरी धनिया की चटनी, ये है जो पापड़ी मैंने बनाई थी, ये है आलू कटे हुए बॉइल्ड आलू है, ये है नमक, ये है जीरे और हींग का मिक्सचर जो हमने पीस के और ये तैयार करा है। और ये लिए हमने मिर्च, ये है दही और ये लिए हमने पाउडर शुगर। अगर आपके पास पाउडर शुगर ना हो तो आप बूरा भी ले सकते हैं। और इसमें हमने दो चम्मच डाल के इसे अच्छे से फेंट लिया है। इसमें फिर हमने थोड़ा सा पानी भी डाला क्योंकि थोड़ा ज्यादा ही हंकट थी इस वजह से। और ये हमारी दही बड़े वाली दही तैयार हो चुकी है। तो हम इधर प्लेट पे सारे दही बड़े लगा लेंगे।
उसके बाद जो हमारी दही है, हम सारे दही बड़ों पर डालेंगे, अच्छे से जो वो डूब जाए। उसके बाद थोड़ी सी पापड़ी और बॉइल्ड आलू डालेंगे। उसके बाद फिर हम थोड़ी सी दही और डालेंगे। फिर हम इसके ऊपर सौंठ, हरे धनिए की चटनी, ऊपर से फिर थोड़ा सी लाल मिर्च। अगर आप बच्चों के लिए कर रहे हैं तो लाल मिर्च ना डालें, लाल मिर्च। फिर उसके बाद डालेंगे हम अपना नमक और फिर ये जो जीरे और हींग का जो हमने, ये जीरा और हींग हमने तवे तवे पर भूजा है और उसके बाद पीस लिया है। तो ये देखिए हमारे मूंग दाल और उड़द दाल के दही बड़े बन के तैयार हैं। अगर आप चाहते हैं तो ना अलग अलग दाल से भी बना सकते हैं। तो चलिए मैं बताती हूँ एक इंस्टेंट रेसिपी जो कि है बेसन के दही बड़े। सबसे पहले हमने बेसन ले लिया है, उसमें पानी डाला है। इसका हम एक बहुत ज्यादा स्मूथ पेस्ट बनाएंगे। आप इसकी कंसिस्टेंसी देखिएगा, जैसे कि हम पकौड़ियां बनाते हैं ना, वही कंसिस्टेंसी होगी इसकी। तो ये देखिए मेरा हो चुका है तैयार। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी नमक, हल्दी एक चम्मच, एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच अजवाइन, और इन सारी चीजों को मैं अच्छे से मिक्स कर लूंगी। हल्दी सिर्फ मैंने कलर के लिए डाली, इससे कलर बहुत अच्छा आता है। फिर मैं इसे पांच मिनट के लिए रेस्ट पर रख दूंगी और पांच मिनट के बाद ये देखिए तेल हमारा हो चुका है। उसके बाद हम इसे छोटी छोटी बड़ियां तोड़ देंगे। अगर आपके पास कम टाइम है तो आप थोड़े छोटे छोटे बड़े तोड़ें, अगर आपके पास ज्यादा टाइम है आप बड़े बड़े भी तोड़ सकते हैं। मैंने दोनों तरह के तोड़े हैं, आप देख सकते हैं। देखिए बड़े हैं और ये छोटे छोटे हैं, क्योंकि अगर आपके पास कम टाइम है तो वो छोटे वाले बड़े जो हैं वो जल्दी फूल जाते हैं। तो चलिए हमारे हो चुके हैं, हम इन्हें थोड़े 20 से 25 मिनट के लिए पानी में गला देते हैं। इधर हमने दही तैयार कर लेते हैं, जैसे पिछली वाली दही तैयार की थी ऐसे ये वाली करनी है। पाउडर शुगर और दही को मिलाना है अच्छे से, मीठी दही बन जाएगी। मीठी दही आप एक बार दही बड़ों के ऊपर डाल के देखिएगा, इससे दही बड़ों का टेस्ट दुगना हो जाता है। तो चलिए अब हमारे दही बड़े भी गल चुके हैं, हम इनकी प्लेटिंग कर लेते हैं। हम सारे दही बड़ों को पानी से निचोड़ के निकाल लेंगे। ये देखिए ये भी कितने फ्लफी और स्पंजी बने हैं। फिर उनके ऊपर डालेंगे दही। आप चाहें तो इसमें भी आलू और पापड़ी डाल सकते हैं, मैंने इनमें कुछ भी नहीं डाला था क्योंकि ये इंस्टेंट वाले बनाए थे बिना किसी झंझट के। अब डालेंगे हरी चटनी, ऊपर से जीरे और हींग का पाउडर, हल्का सा नमक, हल्की सी लाल मिर्च, और ये हमारे दही बड़े बनके तैयार हैं बिल्कुल। तो फ्रेंड्स आपका जो मन करे इंस्टेंट बनाने हैं, अगर आप दाल भिगोना भी भूल गए हैं तो आप ये बेसन वाले दही बड़े बना सकते हैं। So thank you everyone and please एक बार आप मेरी रेसिपी को जरूर ट्राई करें, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ एंजॉय करें फेस्टिवल्स को, और इस तरह की रेसिपीज के लिए आप विजिट कर सकते हैं। Please like, share and subscribe my channel.